आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम Cambridge Approach की बात करेंगे। ये लेक्चर सुन के आपको गुस्सा आएगी। हाँ, Cambridge Approach वैसे अब इसको नकार दिया गया है और अब तो ये कैम्ब्रिज का ये मतलब इसका तो एंड he हो गया है, लेकिन हम देखेंगे क्योंकि historiography पढ़ रहे हैं तो सारे व्यूज आपको जानना जरूरी है। ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी। pdf वैसे तो इस लेक्चर में कुछ है नहीं, क्या pdf लेंगे आप, बट फिर भी हो सकता है कुछ लोगों को चाहिए हो तो मैं इसको अपलोड कर दूंगा। क्योंकि देखिए कहने का मतलब ये है कि मैं सब समझाता हूं, है ना, तो अब इतने ही पॉइंट्स हैं इसमें। तो देखिए कैम्ब्रिज स्कूल की बात करते हैं। कैम्ब्रिज आपको पता ही है इंग्लैंड में है। देखो कैम्ब्रिज ये वो ग्रुप ऑफ हिस्टोरियंस है जिन्होंने इंडियन पॉलिटिक्स को एक अलग तरीके से देखा। एज ऑफ नेशनलिज्म कैसी थी ये इन्होंने बताया, और यहां पे एक बहुत बड़ी बात इन्होंने बोली जिसकी वजह से इनका काफी क्रिटिसिज्म भी होता है। इन्होंने इंडियन पॉलिटिक्स का ये बिल्कुल इसको नकार दिया है। ये बोलते हैं इंपीरियलिज्म और नेशनलिज्म ये सेम ही था। अरे इंडियन पॉलिटिशियन जो है, बड़ी बड़ी पार्टीज ने वो कोई हमारे लिए थोड़ी ना किया, कोई लोगों के लिए उन्होंने कुछ अच्छा नहीं किया। ऐसा थोड़ी ना था कि भारत को महान बनाएंगे, वो तो खाली अपने लिए काम करते थे, पावर के लिए काम करते थे, पैसे के लिए काम करते थे, इसलिए उनको आजादी चाहिए थी, इसलिए वो ब्रिटिश। तो जो ब्रिटेन का इंपीरियलिज्म है और भारत का नेशनलिज्म ये बिल्कुल सेम है, ये बोलते थे कैम्ब्रिज वाले। दोस्तों आपको बता दूं कि इसका बैकग्राउंड सबसे पहले आप समझिए। अगर हम Cambridge Approach की बात करें तो दो हिस्टोरियोग्राफर, हिस्टोरियोग्राफिकल स्कूल्स अभी हमने देखे। नाइनटीन सिक्सटी, मतलब 1960 में दो हिस्टोरियोग्राफर स्कूल थे, एक था आपका मार्क्सिस्ट और एक था एलिट थ्योरी। ये एलिट थ्योरी, इसी को ही हम Cambridge Approach बोल रहे हैं। मार्क्सिस्ट क्या बोलते थे, देखो मार्क्सिस्ट ये बोलते थे, यहां पे दो चीजों में डिबेट थी। पहली चीज ये थी कि ऐसी क्या चीज हुई जिसकी वजह से ब्रिटिश इंडिया में पॉलिटिक्स चेंज हो गई। मॉडर्न पॉलिटिक्स को, मतलब जब राष्ट्रवादी आए और ब्रिटिश छोड़ के भागे तो ऐसी क्या चीज हुई। तो पहला था क्या इकोनॉमी थी, इकोनॉमी से हमारी पॉलिटिक्स चल रही थी, या फिर ये इंस्टीट्यूशनल थे, ब्रिटेन के इंस्टीट्यूशंस, ब्रिटेन ने जो स्कूल एस्टैब्लिश किए, जो इंस्टीट्यूशंस बनाए वो थे। मार्क्सिस्ट समझते थे कि ये पूरा क्लास कॉन्फ्लिक्ट था इकोनॉमी की वजह से, क्योंकि मार्क्सिज्म का ये मार्क्सिस्ट जो हिस्टोरियोग्राफर्स थे, अभी हम अगले लेक्चर में देखेंगे मार्क्सिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू, वो बोलते थे कि इकोनॉमी की ही वजह से पॉलिटिक्स जो है वो चेंज हुई। भारत की इकोनॉमी जो थी वो इस तरीके से जो ड्रेन ऑफ वेल्थ हुआ पूरा, तो वहां से पॉलिटिक्स चेंज हुई। लेकिन जो एलीट थे, जो बड़े अच्छे खासे लोग थे, जो बड़े तबके के लोग थे, इंटेलेक्चुअल्स जिनको हम कहते हैं, इंटेलेक्चुअल वैसे अलग होता है, जो बड़े मतलब अमीर थे वेस्ट में, वो बोलते थे कि ना ना, ब्रिटेन ने जो इंस्टीट्यूशन बनाए ना, उससे आपका राष्ट्रवाद जन्मा है, समझ रहे हो, उससे modern history चेंज हुई है।
समझे? मार्क्सिस्ट बोलते थे कि अरे ये तो इकोनॉमिक्स है जो पॉलिटिक्स को ड्राइव कर रही है, और एलिट बोलते थे नहीं नहीं, एजुकेशन और पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल जो हमने ब्रिटेन माहौल दिया वो यहां की पॉलिटिक्स को ज्वाइन कर रही है। अब दूसरा जो सवाल है, मतलब जो दूसरी चीज मैंने आपको बताई, जो एलिट जो लोग थे वेस्ट में बिलीव करते थे, इसी को ही बाद में कैम्ब्रिज स्कूल बोला गया। अब यहां पे हुआ क्या दोस्तों कि इसमें नेशन और रीजन की बात बहुत इंपॉर्टेंट रही। अब यहां पे पॉलिटिकल चेंज आया क्यों? क्या ये एज अ नेशन आया कि रीजन की वजह से आया? तो यहां पे देखा जाता था जो एलिट थे, जो कैम्ब्रिज स्कूल था, वो बोलता था कि ये रीजनल पॉलिटिक्स थी, रीजनल पॉलिटिक्स का उदय हुआ, नेशन पॉलिटिक्स का उदय नहीं हुआ। यानी कि एक तरीके से वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि भारत में ऐसा नहीं है कि हर कोई यूनाइट था, यहां पे सबके अपने अपने मतलब थे। एक और चीज है कि भारत में कैसे चेंज आया, क्या क्लास कॉन्फ्लिक्ट हुई या फिर कम्युनिटीज और कास्ट के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुई। जो मार्क्सिस्ट बोलते हैं, मार्क्सिस्ट आपको पता है वो क्लास कॉन्फ्लिक्ट पे जाएंगे। क्लास कॉन्फ्लिक्ट हुआ, अमीर लोग जो है और गरीब लोगों के बीच भिड़ंत हुई, one on the other way, इसलिए यहां पे चेंज आया। राष्ट्रवादी की नेशनलिज्म की भावना है ना, ये याद रखें वेस्ट से ही ली है। ये राष्ट्रवादी विचार जो है ना, ये वेस्ट से, इंग्लैंड से ही आया है, उधर फ्रांस इंग्लैंड वहीं से ही आया है, ठीक है। तो यहां पे हुआ क्या कि मार्क्सिस्ट बोलते थे क्लास कॉन्फ्लिक्ट, लेकिन जो Cambridge Approach है वो बोलता ना ना, कम्युनिटीज और वेरियस कास्ट के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ। यानी कि इनका मानना है इंडियंस आपस में ही भिड़े हुए थे, जिसकी वजह से modern history का जन्म होता है, पॉलिटिक्स में चेंज आया। आप समझे? तो यहां पे हम तीन इंफ्लुएंशियल वर्क्स की बात करते हैं। पहला आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट डीएलओ, जिन्होंने soundings in modern South Asia history ये लिखी 1968 में। बता दूं कि कैम्ब्रिज ये 1973 में इसका उदय हुआ, 1973 में इस स्कूल का उदय हुआ। उसके बाद J H Broomfield, elite conflict in a plural society twentieth century Bengal, और Anil Seal, A N I L S E A L, the emergence of Indian nationalism, competition and collaboration in later nineteenth century, Cambridge 1968। ये तीन वर्क बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इन तीनों में क्या बोला गया है मैं आपको अब इन शॉर्ट समझाता हूं। याद रखिएगा कि इसमें सबसे पहली चीज यह बताई गई है कि जो मेन मोटिव था, जो मॉडर्न पॉलिटिक्स को ड्राइव कर रहा था और नेशनलिस्टिक पॉलिटिक्स को भी ड्राइव कर रहा था, वो इकोनॉमिक चेंज नहीं था, लेकिन वो इंस्टीट्यूशनल चेंज था। ब्रिटिश जो इंस्टीट्यूशन बनाए थे जिसने, उसकी वजह से हमारी मॉडर्न पॉलिटिक्स जो है वो चल रही थी। इंग्लिश जो है, इंग्लिश एजुकेशन दे रही थी, जॉब्स दे रही थी, सिविल सर्विसेज प्रोवाइड करवा रही थी, modern profession, western medicine, journalism, teaching, जिसकी वजह से पॉलिटिक्स भी बदल रही थी।
भाई इसी की ही वजह से ही तो हमारे यहां राष्ट्रवाद आया। जब यहां पे वेस्ट को पढ़ा और उसके बाद फिर कंपेयर किया तो यहां पे तो ये जो मॉडर्न पॉलिटिक्स है ना, ये इसलिए था। दूसरा इंटरप्रिटेशन ये किया गया, रीजन, ये रीजन बेस्ड पॉलिटिक्स को बोलते थे, नेशन बेस्ड पॉलिटिक्स पे नहीं मानते थे, ठीक है। नेशन बेस्ड ये बोलते थे कि नहीं नहीं नेशन बेस्ड पॉलिटिक्स है ही नहीं, ये रीजन बेस्ड पॉलिटिक्स है, ठीक है। यहां पे ट्रेडिशनल कल्चर है, डिफरेंट रीजन में डिफरेंट कल्चर्स है, और इसी वजह से हम देखते हैं कि भारत में पॉलिटिकल चेंज आया। तीसरा इंटरप्रिटेशन यह था कि ये क्लास कॉन्फ्लिक्ट को नहीं मानते थे, लेकिन इन्होंने बोला हर रीजन में कास्ट और कम्युनिटीज के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है। आप समझ रहे हैं? अब ये कॉन्फ्लिक्ट किस चीज का? जो इंग्लिश एजुकेशन दे रही है, जो इंग्लिश अपॉर्चुनिटीज दे रही है, उसका कॉन्फ्लिक्ट है। कौन कितना ज्यादा इसका फायदा ले सकता है, जिसकी वजह से पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स चेंज हुई। तो ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि कैम्ब्रिज स्कूल का इमरजेंस होता है। इमरजेंस कैम्ब्रिज स्कूल की बात करें तो इसमें इमरजेंस ऑफ इंडियन नेशनलिज्म 1968 ये जॉन गैलाघर में पब्लिश किया। फिर 1972 में एक जुडिथ ब्राउन थे, इन्होंने Gandhi rise to power publish किया। इन्होंने, हम देखते हैं कि अभी जो मैंने पिछला वाला व्यू बताया इसको नकारा। इन्होंने ये बताया कि इसमें इंग्लिश एजुकेशन और अपॉर्चुनिटीज, ये मॉड-, ये मॉडर्न पॉलिटिक्स का ये फैक्टर है ही नहीं, ठीक है। इंग्लिश यहां पहले क्या भाई मैंने बताया था कि इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशन जो ब्रिटिश दे रहे हैं उसकी वजह से मॉडर्न पॉलिटिक्स चेंज हुई। अब ये बोलते थे कि बिल्कुल भी नहीं, डायनेमिक फैक्टर इसमें रिस्पॉन्सिबल थे, मतलब जो सेंट्रलाइजेशन था गवर्नमेंट का उसकी वजह से मॉडर्न पॉलिटिक्स चेंज हुई। अब इसमें अफ्रीका का इन्होंने एग्जांपल दिया कि अफ्रीका में भी इस सोसाइटीज के बीच में इंटरनल रिफ्ट था, जैसे यहां पे यूरोपियंस आए और उन्होंने कॉलोनाइजेशन और इंपीरियलिज्म स्टार्ट किया। तो सेम चीज क्या है कि जो सेंट्रलाइजेशन हुआ गवर्नमेंट का सब कॉन्टिनेंट में, उसकी वजह से यहां पे पॉलिटिक्स चेंज हुई। आप समझ रहे हैं, सरकार ने जिस तरीके से सेंट्रलाइजेशन किया है, नई पॉलिटिक्स आई और साथ ही साथ यहीं से ही नेशनल पॉलिटिक्स का भी उदय हुआ। और यहां पे लोकेलिटी पे ज्यादा बल दिया गया, लोकेलिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहां पे रीजन और नेशन पॉलिटिक्स को, यानी कि पहले वाले को रीजन पॉलिटिक्स को भी हटा दिया गया, लोकेलिटी पे ज्यादा बल दिया कि यहां पे लोकेलिटी जो है that is the real base of politics. Local लोगों का लोकल इंटरेस्ट क्या है, तो आप देख रहे हैं कि एक तरीके से ये नेशनलिज्म को अलग तरीके से देख रहे हैं। ये, ये समझ ही नहीं रहे हैं कैम्ब्रिज स्कूल वाले कि भारत में वाकई में यूनिटी थी। ये लोग बोल रहे हैं कि नहीं नहीं, ये तो रीजन वाइज डिफर करता है, लोकेलिटी वाइज डिफर करता है। अगर मान लो कि एक कोई लोकल, आप समझो मैं कहना क्या चाह रहा हूं, हो सकता है थोड़ा सा टेक्निकल हो लेकिन मैं आपको बहुत सिंपल वर्ड में समझाता हूं। जैसे आपके लोकेलिटी में कोई प्रॉब्लम है, है ना, आपने बोला है, मान लो कुछ पानी नहीं आ रहा है, ठीक है, को पानी नहीं आ रहा तो आप गए पॉलिटिशियन से, उनसे कंप्लेन की, ठीक है, नहीं उसने सॉल्व किया तो आपने पूरा मूवमेंट छेड़ दिया।
वहीं पैरेलली क्या हो रहा है कि देश में कुछ बवाल चल रहा है। तो अगर कैम्ब्रिज स्कूल होता तो वो क्या कहता, वो कहता कि यहां पे पानी की वजह से मूवमेंट शुरू हुआ है, देश की वजह से मूवमेंट शुरू नहीं हुआ है। ये कह रहे थे कि यहां पे लोकल इंटरेस्ट की वजह से, जो लोकल इंटरेस्ट है ना, उसी की वजह से यहां पे पॉलिटिक्स चेंज हो रही है। ये मिथिकल नेशनल इंटरेस्ट है, ये नेशनल इंटरेस्ट मिथ है, कोई ये बकवास है सब, कोई नेशनल इंटरेस्ट नहीं था। आप समझ रहे हैं? तो जो ऑपरेटिंग यूनिट है पॉलिटिक्स में वो कोई कास्ट कम्युनिटी नहीं है, ना ही कोई क्लास है, लेकिन ये फैक्शन बेस्ड पॉलिटिक्स है। यहां पे एक पेट्रॉन है और एक क्लाइंट है। एक लोकेलिटी में एक पेट्रॉन होता है और एक क्लाइंट होता है। जैसे जो पार्षद है, जो लीडर है, वो पेट्रॉन होगा और आप क्लाइंट होंगे, आपको कोई प्रॉब्लम है आप उनसे जाके मिलिए। तो ये उनकी पॉलिटिक्स है, नेशनलिज्म कुछ है ही नहीं यहां पे, ठीक है। ये बताया इन्होंने, और यही डायनेमिक फैक्टर्स ने इसी को कैम्ब्रिज स्कूल का थॉट बोला गया। इन्होंने ये राष्ट्रवादी, मतलब जो एक कहते हैं ना कि एक यूनिटी को इन्होंने नकारा है, इन्होंने बोला ये सब कुछ नहीं है। अब इसमें अगर हम मेजर वर्क्स की बात करें दोस्तों तो बहुत सारे मेजर वर्क्स हैं। अब इसमें हम क्या बताएं कि इसमें 1973 में locality province and nation Anil Seal ने इसको पब्लिश किया। फिर गॉर्डन जॉनसन आए, उन्होंने प्रोविंशियल पॉलिटिक्स इंडियन नेशनलिज्म को पब्लिश किया। सी ए बेली आए, डी ए वॉचब्रुक आए, ये सब इन्होंने कैम्ब्रिज स्कूल के लिए काम किया। मेजर वर्क्स थी ये। उन्नीस सौ, 1976 तक काफी कुछ पब्लिश हुआ, लेकिन 1980 के बाद ये डिक्लाइन होना शुरू हो गया, क्योंकि डिक्लाइन ही होना था। इन्होंने भारत को ऐसे पेश किया है कि मतलब कोई राष्ट्र था ही नहीं, ये तो सब लोकेलिटी है। और ब्रिटिश का इंपीरियलिज्म और भारत का नेशनलिज्म एक्चुअली में सेम था। इंडियन सोसाइटी आपस में ही भिड़ी हुई थी। यहां पे नेशनलिज्म इसलिए नहीं था कि लोगों को प्रॉब्लम थी, लोगों को ब्रिटिश से नेशनलिज्म इसलिए उभरा क्योंकि यहां पे लोग आपस में ही भिड़े हुए थे, अपनी ही प्रॉब्लम्स उनको, मतलब कॉन्फ्लिक्ट था यहां पे कम्युनिटीज के बीच में, ये चीज। उसके बाद फीचर्स देख लेते हैं। फीचर्स की बात करें तो ये तो अभी मैंने आपको बताया कि पेट्रॉन और क्लाइंट बेस्ड पॉलिटिक्स थी, पहला तो यही फीचर हो गया। दूसरा, बॉम्बे पॉलिटिक्स में गॉर्डन जॉनसन ये बोलते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक इंडियन पॉलिटिशियंस की ये थी कि हर पॉलिटिशियन जो था वो काफी डाइवर्स इंटरेस्ट के लिए काम करता था। Indian society at all levels of Indian society diverse interest के लिए काम करता था। और यही जब काम होता था तो इसमें कास्ट भी आता था, रीजन भी आता था, रिलीजन भी आता था। अनिल सील ने भी यही चीज बताई है कि जो पॉलिटिक्स थी वो एक, ये एक लोकल अफेयर थी, ये एक रेस थी इन्फ्लुएंस की, स्टेटस की, रिसोर्सेस की, कि कौन कितना ज्यादा इन्फ्लुएंशियल हो सकता है। ये पार्टनरशिप थी सेम सॉर्ट्स ऑफ फेलोज के बीच में, ये एसोसिएशन थी बड़े लोगों के बीच में। यानी कि अगर दूसरे वर्ड्स में बात करें तो वर्टिकल अलायंस थी, हॉरिजॉन्टल नहीं थी। वर्टिकल समझते हैं सबसे बड़ा कौन, सबसे बड़ा कौन? जो सबसे बड़ा वही। वर्टिकल ऐसे होगा ना, तो जो सबसे बड़ा है वही नीचे वालों को कंट्रोल करेगा। हॉरिजॉन्टल में हर कोई साथ चलता है, लेकिन वर्टिकल में साथ नहीं चलता है। कहने का मतलब ये बोल रहे हैं कि यहां पे खाली बड़े लोग जो होते थे ना, वो कंट्रोल करते थे। लोकेलिटी बेस्ड पॉलिटिक्स थी, बड़े लोग थे और उनका एक अपना ग्रुप होता था जिससे वो पूरी पॉलिटिक्स चलाते थे। लैंड लॉर्ड लैंडलॉर्ड के साथ होता था, ब्राह्मण ब्राह्मण के साथ होता था, मुस्लिम मुस्लिम के साथ होता था। मुस्लिम ब्राह्मण के साथ नहीं होगा, ब्राह्मण लैंडलॉर्ड के साथ नहीं होगा। अगर उनके इंटरेस्ट मिलते हैं तो साथ में जाएंगे। कहने का मतलब यह है कि इंटरेस्ट बेस्ड पॉलिटिक्स थी, सब मलाई लेना चाहते थे, ये वाली पॉलिटिक्स। और ये राष्ट्रवाद जो है ना, ये देश की कोई कामना किसी ने नहीं की थी, ये अपने इंटरेस्ट के लिए काम कर रहे थे, उसमें हमको आजादी मिल गई। आप समझ रहे हैं? जो टाउन है, जो रूरल लोकल बॉस होते थे, वो खूब बढ़िया पावर इस्तेमाल करते थे, रिसोर्सेज को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, कोई इंटरफेरेंस नहीं होता था। तो एक तरीके से वो खुद भी इंपीरियल गवर्नमेंट ही चला रहे थे। तो क्या बात करते हैं फिर आप कि ब्रिटिश को फिर क्या कोसते हैं? ये तो खुद ही इंपीरियलिज्म था। यहाँ पे पैट्रन और क्लाइंट्स के बीच में था, ये कनेक्शन था लोकेलिटीज के बीच में, अलायंस शिफ्ट होती थी, लेकिन एक्चुअली में फैक्शन बेस्ड है। आप समझे? तो ये बताया है। उसके बाद दोस्तों ये बताते हैं कि देखो अगर ऐसा है तो भाई फिर लोकल पॉलिटिक्स आनी चाहिए थी। यहां पे मुस्लिम लीग का उदय होता है, हिंदू महासभा का उदय होता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस का उदय होता है। इसका क्या जवाब देंगे कैम्ब्रिज स्कूल? तो कैम्ब्रिज स्कूल बोलते हैं अरे कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स लाए थे ना हम, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स में इसने पूरे भारत को एक कर दिया। कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स में यहां पे जब संविधान बन रहा था, मतलब जब रिफॉर्मेशन हो रहा था, तो हर कोई मलाई खाना चाहता था। इन सबके अपने इंटरेस्ट थे, ये मटेरियलिस्टिक थे। इंडियन नेशनलिस्ट और जितने भी भारत में बड़ी बड़ी पार्टीज थी उनको इन्होंने एक मटेरियलिस्ट बना दिया है कि ये खाली इकोनॉमिक पोजीशन चाहते थे, ये अपने लिए काम कर रहे थे, किसी देश के लिए काम नहीं कर रहे थे। और जब ब्रिटिशर ने रिफॉर्मेशन लाए, इन्होंने चाहा कि जितना हो सके ये बटोर ले। तो एक्चुअली में दे वर ऑल मटेरियलिस्ट। इनका कहना इनडायरेक्ट, इनका ये कहना है पॉलिटिक्स जो है यहां पे वो इंडिविजुअल सर्च के लिए है, पावर के लिए, रिसोर्सेज के लिए है, ये देश के लिए नहीं है, ये इकोनॉमिक पोजीशन के लिए है। कौन कितनी बड़ी पोजीशन हासिल करता है। नेहरू है तो नेहरू प्रधानमंत्री बनेंगे, जिन्ना है तो जिन्ना प्रधानमंत्री बनेंगे, वल्लभ भाई पटेल है तो वो कितनी ऊपर पोजीशन पे जाएंगे। ये सब अपने लिए काम कर रहे थे, लेकिन ये पूरी तरीके से गलत साबित हुआ है, क्योंकि इंडियन पॉलिटिक्स ऐसे नहीं चली ना। नेहरू ने सब कुछ छोड़ दिया, अपना घर बार छोड़ दिया, चाहते तो आराम से। वल्लभ भाई पटेल ने एक एक चीज छोड़ दी, सुभाष चंद्र बोस ने अपना इतना बेहतरीन करियर छोड़ दिया, भगत सिंह तो देश के लिए फांसी पे लटक गए, तो कैसे शहीद हो गए देश के लिए। तो कैसे ये लोग बोल सकते हैं कि आप ऐसा कर रहे हैं, आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो कैम्ब्रिज स्कूल इस तरीके से भारत के नेशनलिज्म को बहुत आड़े हाथों लेता है, जो कि बिल्कुल गलत है, इसीलिए इनका बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म होता है। ये बोलते थे कि पॉलिटिक्स कुछ ही हाथ, कुछ ही लोगों के पास है, मर्चेंट्स, लैंडलॉर्ड्स, लॉयर्स, ब्राह्मण्स, ये सब जो है ना पॉलिटिक्स को डोमिनेट करते हैं, ठीक है। और फंडामेंटल सोशल और, और इन सबके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि किसको ज्यादा मिले, ये सब बोला है। तो यहां पे पावर जो है वो खुद में ही इंपीरियल अथॉरिटी है। अब अल्टीमेटली हम देखते हैं कि ये तो स्केप्टिज्म हुआ, मतलब स्केप्टिसिज्म का मतलब समझते हैं वो चीज विश्वास करो जो है ही नहीं। इन्होंने विश्वास कराया, आप समझ रहिए एलीट थे तो इनका अलग मत था, इन्होंने विश्वास कराया कि यही पॉलिटिक्स थी, लेकिन ये नहीं था, इसीलिए इस स्कूल का एंड हो गया। 1980 आते आते कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, ये जो नेवल हिस्ट्री थी ना इस तरीके की, खत्म हो गई। 1980 में हम देखते हैं कि the end of Cambridge school, इनके एसे क्रिस्टोफर बेकर हो गए, गॉर्डन जॉनसन हो गए, अनिल सील हो गए, सबके एसेस पब्लिश किए और अल्टीमेटली हम देखते हैं कि इसको खत्म किया। अब इसको अगर हम इवेल्युएट करते हैं तो इनका क्रिटिसिज्म होता है, तगड़ा क्रिटिसिज्म होता है। मार्क्सिस्ट, लिबरल, सबऑल्टर्निस्ट, सब लोग इनको क्रिटिसाइज करते हैं, ये ऐसा बिल्कुल है ही नहीं, ये तो अपने ही मत को थोपना चाह रहे हैं, और ऐसा नहीं था। लेकिन कुछ सिमिलैरिटीज भी देखने को मिलती है। ये बताना चाह रहे हैं कि भारत का नेशनलिज्म जो है वो कुछ नहीं था, वो एक सनकीपन था, किसको कितना पैसा मिल जाए, मटेरियल गेन किसको कितना होता है। इंडियन पॉलिटिक्स को ये ऐसे एक्सप्लोर करते थे। तो जाहिर सी बात है इनका क्रिटिसिज्म होगा ही होगा, लेकिन इनका कंट्रीब्यूशन भी है, ऐसा नहीं है कि हर चीज का, बुरी चीज का भी थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन होता है, तो इनका भी कंट्रीब्यूशन है। कुछ चीजें तो, तो वाकई में थी, जैसे कम्युनिटी, कास्ट, ये चीज तो वाकई में थी, लेकिन ये कहना कि सब कुछ मटेरियल, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सारे पॉलिटिशियन जितने भी लीडर्स थे ना, सब छोड़ छाड़ के आ गए थे और भारत के लिए काम कर रहे थे। तो ये बताते थे कि जो कैम्ब्रिज स्कूल है, मतलब जो कैम्ब्रिज स्कूल ये बताता था कि इंडियन सोसाइटी जो है वो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिवीजन दोनों है, वर्टिकल इसमें ज्यादा, और इंडियन, यहां पे इंडियन सोसाइटी में ही राइवलरी है, जिसकी वजह से हमको डिवीजन देखने को मिलता है। आप समझ रहे हैं? तो यहां पे जो कॉलोनाइजेशन हुआ है, जो ब्रिटिशर, वो इसलिए हुआ है कि इंडियंस खुद में ही लड़ते रहते हैं, ये बोलते थे जो ये हिस्टोरियोग्राफर्स। अब ये बिल्कुल सही नहीं है, बहुत ज्यादा इसमें क्रिटिसिज्म हम कर सकते हैं और काफी हिस्टोरियंस ने किया भी है। आपको खुद भी पता है कि आजादी जो ली थी, हर एक इंसान का खून बहा है, इस मिट्टी में हर एक इंसान का खून है, तो ऐसे इसका मजाक उड़ाना is not at all good. लेकिन याद रखिएगा, जब सवाल आएगा तो आपको ये सारी चीजें, आपको थोड़ा सा अपनी भावनाएं साइड में रखनी है और ये सारी चीजें बतानी है और प्रॉपरली क्रिटिसिज्म भी बताना है कोट करके, समझ गए? ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। कल हम बात करेंगे मार्क्सिज्म की, मार्क्सिस्ट historiography की, मार्क्सिस्ट अप्रोच। मार्क्सिस्ट जो थे उन्होंने इंडियन नेशनल मूवमेंट को कैसे देखा और उन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट और बड़े-बड़े मूवमेंट में पार्ट क्यों नहीं लिया, वो भी हम देखेंगे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.